लेटेस्ट अपडेट सब तो पहला देखन ले, सब्सक्राइब करो चानल पंजाब ते प्रेस करो बेल आइकन तो तुमने डटके कूटा पहले आतंकी हमले होते थे, तो हजूर स्टीफे देते थे शिवराग पाटिल साब ने दिया, बिलास राओ देश मुख्जी ने दिया अब आतंकी हमले होते हैं, तो तुम वोट मांगते हो तुमने लोग तंतर को डंडा तंतर बना दिया, खुंडा तंतर बना दिया, ट्रोल तंतर बना दिया, भै तंतर बना दिया, भै के उपर राज कर रहे हो तुम राहूल गांदीली लगातार चोण परचार का न पहुंचे होए पंजाब दे कैम्ड मंतरी नवजो सिंग सिदू वलो नरिंद्र मोदीदियां राज के पोला खोलियां जारी ने ते जम के प्रास कड़ी जा रही है सिदू ने क्या कि असी चोणकीदार नो चुकन्ना सामझे दे सी पर एतान निकम्मा निकला और इस तोलाबा सिदू ने मोदीदे कीकीदान चिका से आउसुन देयां करते थे जागते रहो जागते रहो अब चोणकीदार पूरे हिंदुस्तान के सरकारी बैंकों का पैसा अमीरों को दे के कहते हैं बागते रहो बागते रहो बागते रहो हम तो सोचे थे चौकीदार निकलेगा चौकन्ना ये निकला बिलकुल निकम्मा और आज मोधी साफ जाने जाएंगे पकवड़ा जोजना और भगवड़ा योजना के लिए और खुद भगवड़े हो गए हैं मुद्दों से भाग रहे हैं अब दो करोर नौकरियों की बात न नहीं हो रही उन 304 संकल्पों की बात नहीं हो रही 15 लाख रुपए जो गरीब की जेप में डालने थे उनकी बात नहीं हो रही अब राष्ट्रवाद की शरण में चले गए हैं मोधी जी और राष्ट्रवाद ये कह सकते हैं राष्ट्रवाद जिनोंने सारी सरकारी कंपनि मारके अंबानी और अडानी को लुटा दी मैं डंके की चोट पर कहता हूं कि इन्होंने बीसनल को मारके पांच लाग पचास हजार करोड़ रुपए की कंपनी का जो कॉंट्रेक्ट है वो जी जो सरकारी कोणा चाहिये था सरकार को मुनाफ़ाना चाहिये था वो जियो दन-दनादन को दे दिया और फोटो कि चाहिए एडविटिज्मेंट की दन-दन-दन? आदंदन नोट बंदी रात को अनूंस की उस्वेरे पे टीम के साथ फोटो किजाई आज मोदी जी को बताना चाहता हूं राश्टरबाद की बात करते हो मोदी साहब तो सुनो इस देश के उपर 64 साल में 50 लाक करोड रुपया करजा था तुम्हारे सारे चार साल में 35 लाक करो पहले एक साल में ऑस्टन साथ से सतर अजार करोड रुपया करजा बढ़ता था अब तुम्हारे इस कारेकाल में 6 लाक से उपर 30 साल भारत के सर के उपर करजा बढ़ रहा है तुमने बड़ी बड़ी संस्ताइं DRDO HAL जो फाउज के निर्वान के लिए मशूर मानी जाती थी जिन्होंने प्रिफवी बनाई। जिन्होंने आकाश बनाई यह सब मजार्ज हैं जिन्होंने अगनी बनाई। उन के हक को मारके 60-60-00 करोड के कान्ट्रेक्ट तुमने अंबानी और अड़ानी को दे दिये। मिसाईल बनाने के कांट्रेक तुम्ने अम्वानियों को दे दिया पुम्ने इनको 1240 एकर जमीन 40 करोड की दी सीमेंट पलांट लगाने के लिए और इन्होंने 5000 करोड की बेच दी बगैर सीमेंट पलांट लगाए तुम इन बातों से मुकर्ते हो 17 लाग करोड रुपया NPA हो गया है कि सरकारी बैंकों का पैसा लेकर अमीर भाग गये सुप्रीम कोट ने बाजू मरोड के सारा श्री से पैसे लिए वापस सुप्रीम कोट ने ही अंबानी को घुरा अंबानी ने 5000 करोड वापस किये यहाँ बात है कि 17 लाग करोड रुपे लेके ये चले गए, सिर्फ सरकारी बैंक ही है, प्राइवेट बैंक से 10 परसेंट रुपेया गया है, दोनों पार्टियों ने करजे माफ किये हैं, तुमने अमीरों के 3 लाग 25 जार करोड माफ किये इंसेंटिव के नाम पे, और कॉंगर मेरे पास, पे-टी-एम मुनाफे में, SBA डूब रहा है, जियो मुनाफे में, PSNL डूब रहा है, प्राइवेट एरलाइन मुनाफे में, और इंडियन एरलाइन्स डूब रही है, तुम बता दो, तुम ही कहते थे ना, ना खाऊंगा, ना खिलाऊंगा रे, चम के खाया, औ तुमने ठोक के लूटा, और किसी में विरोद किया, तुमने डट के कूटा, तुमने लोग तंतर को डंडा तंतर बना दिया, खुंडा तंतर बना दिया, ट्रोल तंतर बना दिया, भै तंतर बना दिया, भै के उपर राज कर रहे हो तुम, पहले, हिंदुस्तान गोरे तो इस देश को डिवाइड करते थे, और राज करते थे, और ये देश वोट डालेगा काले अंग्रेजों से मुक्त होने के लिए, तुमने इस देश को अमीरों का खुलाम बना दिया, 99% घरों के बार चोकिदार नहीं खड़ा होता, नहीं, अभी मेरी बोलने की बारी है गु इन बातों का कोई जवाब हो, तुमने और तो और जो नोकरियां भी थी, उनका ठेका भी अम्वाणियों को दे दिया, क्योंकि अम्वाणियों ने जो भी कॉन्ट्रेक्ट लिए, उसकी मैनुफेक्ट्रिंग जाके चाइना में करवाई है, तो कि चाइना में सस्ता बनता है हजारों लोग बेरोजगार के शिकार हो गए हजारों लोग करोड़ों लोग एक करोड़ दस लाख नौकरियां गई तुमने कहा मेरी 8.2 GDP है और नौकरी 8.2 GDP में सिरफ 8.5 तुमने कहा था 2 करोड़ एक साल में और यह कैसे हो गया कि चाइना की GDP 6.2 है और चाइना 65 मिलियन जॉब्स दे रहा है पांच साल में एक दिन में 35 हजार नौकरी दे रहा है और वो भी तुम वहां से मैनुफेक्चरिंग करा रहे हो अरे कहां की राश्टर भगती है तुम्हारी देश को बांट रहे हो मंदिर के नाम पे मस्जिद के नाम पे सौज को तुमने और एलेक्शन का जरिया बना लिया मोदि जी की आर्मी पहले आतंकी हमले होते थे पहले आतंकी हमले होते थे तो हजूर स्टीफे देते थे शिवराज पाटिल साब ने दिया विलास राओ देशमुक जी ने दिया अब आतंकी हमले होते हैं तो तुम वोट मांगते हो चाहिए तुम्हारी राष्टर भक्ती है आओ मोदी साथ मैदान में आके लोगों को भटकाओ मत मुद्दों से परिमत करो आके रोजगार की बात करो ना मंदिर की बात हो ना मस्जिद की बात हो प्रजा बेरोजगार है पहले मेवालों की बात हो किसान की पगडी की बात हो औरत के सम्मान की बात हो घरीद की रोटी की बात हो ना राम मिला ना रोजगार मिला हर गली में मुबाइल चलाता हुआ एक बेरोजगार मिला और आज मैं डंके की चोट पे आपको कह रहा हूँ तुझे फकीर कहूं या गंगा तुझे फकीर कहूं या गंगा तुझे भाशनवीर कहूं या तंगा अरे तेरे रूप अनेख है भाईया तु बहरूपिया रंग बिरंगा बहरूपियो हो मुखोटा उतर गया है पुरे ब्रह्मांद में शोर है कि जमीर पे ही नहीं आकाश और पाताल में भी चौकिदार चोर है मिजाइलों का तुमने ठेका इनको दे दिया हैं जमीने तुमने बेच डाली बैंक तुमने लूट डाले सरकारी कंपनिया तुमने बंद कर दी और अब तुम राष्ट्रवाद की शरण में जाते हो भक्तों को लगता है कि 2014 के पहले हिंदुस्तान था ही नहीं एक रेलवे स्टेशन था और एक चाई की दुकान थी मोदी जी ने खोद के निकाला हिंदुस्तान जब तुम पैदा नहीं हुए थे तो संबिदान रच दिया था अमेटकर साब ने जब तुम चड़ी में थे मोदी साब तो यहां चले गए थे अंतरिक्स में भागणा डैम बन गया था ग्रीन रेवलूशन आ गई थी वाइट रेवलूशन आ गई थी बंद करो अपना कूड प्रचार और ना जाओ अब तुम शरन में राष्ट्रवाद के तुम राष्ट्र विरोधी हो राष्ट्र भग्त किसी तरह से भी नहीं हो तुम बाइटाब यह बताएं कि राजु गांदी ने पिछले ही दिनी नव जो सिंग सिद्धू चोन परचार करन दुरान उननाने भीवादत ब्यान देता सी जिस करके हो चर्चा जाए सी उदे बाप जुद भी उनना दे चोन परचार करन चो कोई भी कमीन नहीं आई ओह आज भी अपना चोन परचार कुरे जोशनार करने तिंद्र इंद्र मोधी देच्चाम के निश्चा ने साथ रेने फिर रपोर्ट चैनल पंचाब साथी लेटेस्ट खाबनों साथ तो पहला वेखा ली साथे चैनल चैनल पंचाबनों करो सस्क्राइब ते नोटिफिकेशन ली दवाव बैल दा बटन